और यहाँ पे तुम्हारा भाई चार के चार बंदों को अपने सस्ते ऊजी की स्प्रे से ले जाता है। मतलब पहले मुझे लगा था यार दो ही बंदे होंगे भाई, दो से ये चार में कब बदले मुझे समझ तक नहीं आया। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू गलत सीन से भरे हुए pubg दो mobile game play video में। मतलब यार ये इंटेंस भी है और गलत सीन भी इसमें दबा दबा के हैं। और यार इस गेम में जो ही उजी का स्प्रे पड़ता है ना भाई, मजा टाइप आ जाता है बिल्कुल। मतलब चार बंदे होते हैं, मेरे पे गोलियां भी नहीं होती, लेकिन तुम्हारा भाई उजी से जुगाड़ लगा लुगा के पेल देगा बंदों को। खैर फिलहाल तो यार मिलिट्री रैली आ रखे हैं, है ना, हेलमेट के नाम पे ये सस्ती टोपी और एक शॉटगन मिली है मुझे अभी अभी।
Hello hello hello
और इस बंदे को पेलते यार कतई टाइगर श्रॉफ वाली फीलिंग आ गई, बिल्कुल मजा टैप आ गया। मतलब पहले मैं इसे दो शॉटगन पेलता हूं, कुछ नहीं उखड़ता। मैं बोलता हूँ यार कूद जा, वैसे भी निहत्ता भग रहा है यार, कूद के पेलो इसे। और हवा में ही आते आते भाई नॉक कर देता हूं और पेटी बन चुकी है। अभी देखो सीन क्या हो रखा है, दो स्क्वाड उधर की साइड उतरी थी जिधर मैं भग रहा हूं, और एक बंदा मैं इनका पेल चुका हूं और एक और बंदा दिखता है मुझे सफेद कपड़ों में बिल्कुल। और यहाँ पे दूजी किल करते ही बंदे की सीधा पेटी बन जाती है। तो इसका मतलब भैया सीन ये हो रखे कि भाई दो स्क्वाड उतरी थी यहाँ पे, जहां तक मुझे पता है उनके दो बंदे किसी और ने पेल दिए और दो को मैं पेल चुका हूं, लेकिन अभी वो बंदे बाकी हैं जो बचे हुए हैं यहाँ पे। तो तैयार हो जाए क्योंकि सांप का चक्कर मौत से टक्कर होने वाला है।
बेस्ट नाम तो सुना है। ओ कट्टा।
अब आपने इच्छाधारी सांप सुना होगा, कच्छाधारी सांप सुना होगा, ये कट्टाधारी सांप है।
Oh nice. Oh my God.
अब कट्टाधारी सांप अपनी जगह में और हमारे भाई की नशैली अंग्रेजी अपनी जगह में, यार क्या ही हो गया पता नहीं। खैर अब अंग्रेजी को साइड में हटाओ, बात करते हैं हमारे कट्टाधारी सांप की। अब देखो मुझे ठीक से नहीं पता वो किधर लेटा हुआ था, मेरे ख्याल से यहीं पे लेटा था, उसके बाद उठ के भगने की कोशिश की इसने। खैर जो भी हो यार, मतलब देखो भाई सांप कई प्रकार के होते हैं, आज मुझे कट्टाधारी सांप भी देखने को मिल ही गया। मतलब तरस गया था यार मैं कई दिनों से, वही ग्रोजाधारी सांप, M two four nine, U M P वगैरह यही लेके बैठे पड़े होते थे भाई। आज एक नया टैप का मिला, कट-, कट्टाधारी यार, कट्टाधारी साहब बिल्कुल। तो इससे थोड़ा बात करने की कोशिश करने के बाद, वार्तालाप करने की कोशिश करने के बाद उसकी पेटी बना दी, क्योंकि यार मुझे नहीं लगता कोई आने वाला है उसका, है ना, उसका और उसका कट्टा छोड़ दिया उसके दोस्तों ने वहीं पे और भग गए उसके जो भी दोस्त बचे थे। मेरे ख्याल से एक ही बंदा बचा था। खैर जो भी हो यार, वहां से भग के हम निकल लेते हैं आगे, क्योंकि मुझे नहीं पता अब कौन सा धारी सांप होगा वहां पे, और फैक्ट्री में बंदे गए थे तो उन्हें भी देखना है।
अब दोनों बंदों को थोड़ा थोड़ा गोली पेल चुका हूं मैं, तो यार रस कैसे ना करें, है ना। अभी देखो मुझे दो ही बंदे भगते हुए दिखे ना, वहां पे चार कब हो जाएंगे भाई आपको पता नहीं चलने का, क्योंकि मुझे खुद पता नहीं चलता। और ये देखो क्या होता है आगे भगते भगते।
ये चल गया।
अब देखो मेरे पे गोली के नाम पे बहुत ही कम बाकी है, पांच की गोली, लेकिन फिर भी बर्बाद करेंगे।
ये क्या चल रहा है?
अब यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ डैमेज दे दे के मेरी M4 की सारी गोली खत्म हो चुकी है। और यार उजी की गोली ऐसे खत्म होती है ना जैसे हलवा हो, लेकिन कोई नहीं यार, अब क्या कर सकते हैं, जो है उसी से काम चलाएंगे। और उजी काफी बढ़िया गन है क्लोज रेंज के लिए।
अंदर दोनों अंदर। ओ भाई।
और यहाँ पे तुम्हारा भाई चार के चार बंदों को अपने सस्ते उजी के स्प्रे से ले जाता है। मतलब पहले मुझे लगा था यार दो ही बंदे होंगे भाई, दो से ये चार में कब बदले मुझे समझ तक नहीं आया। और ऊपर से ये बॉट, खैर इस बॉट को हटाओ यार, वहां पे दो बंदे थे, दो को पेला, मैंने देखा एक और बाकी है। मैंने बोला यार अब रिलोड कर दिया ना तो यार सीधा पेटी बनेगी मेरी, तो मैंने बोला ऐसी की तैसी स्प्रे ट्रांसफर करते हैं। और भाई जो भी गोली बची कुछ ही थी उससे तीसरा बंदा भी ले गया एक ही स्प्रे में, और आखिरी बंदा सामने से आया और पांच छह पता नहीं कितनी गोली बाकी थी उजी में, उससे भी पेल दिया इसको। तो भाई लोग यार उजी के लिए, इस सस्ते स्प्रे वगैरह के लिए, इस स्क्वाड वाइप के लिए एक लाइक पेलना मत भूलना यार, पेल के रख दो, कतई नीला टैप कर दो लाइक के बटन को, है ना। क्या पता आपको भी मजा टैप आ जाए, बिल्कुल पेल के रख दो यार लाइक के बटन को, नीला टैप कर दो, है ना। और इस बार हाथ मैंने कुछ ज्यादा जोर से पटक दिया, लेकिन कोई बात नहीं यार, आप अपना अंगूठा या नाक पटको लाइक के बटन पे, बस नीला टैप कर दो उसे। और उसी के साथ मैं पोचंकी आ चुका हूं बाकी बंदे ठिलाने।
ओ भाई
अब काफी घंटे गाड़ी चलाने के बाद आखिरकार मुझे बंदों का थोड़ा सा मिलता है कि हाँ भाई यहाँ पे बंदे जिंदा हैं, तो भाई इतने खुशी में मैं गाड़ी पेड़ पे पटक देता हूँ। खैर यहाँ पे बंदे उधर की तरफ गोली गाड़ी चला रहे थे, तो देखना है कि भाई सीन क्या चल रहा है। और यहाँ पे जो ही बॉट फायर होगी ना यार, बिल्कुल मजा टैप आ जाएगा। मतलब उन लोगों को पता होता है कि हम बॉट नहीं है, फिर भी वो जो खुजली होती है ना वो रोक, रोक नहीं सकते आप लोग। तो हाँ तैयार हो जाओ क्योंकि गलत सीन होने वाले यहाँ पे।
अब यार बोट फायर के लिए ना एक चीज बहुत जरूरी है, वो है भैया धीरज। अरे यार अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, पेशेंट। हाँ भाई, अगर आप पे पेशेंट नहीं है ना, कद्दू भी नहीं कर पाओगे आप बॉट फायर। तो यहाँ पे मैं बिल्कुल चलाता रहता हूँ ना, बॉट की तरह गोली पेलता रहता हूँ।
लो नाइस।
अब ये जो मैंने किया ना, ये जो हरकत की, ये मैंने सिर्फ इसलिए किया क्योंकि वो एक सस्ती गन यानी कि यूएमपी चला रहा था। कोई भी और गन होती ना मेरे ख्याल से यार मैंने ठिल जाना था यहाँ पे। लेकिन अब क्या कर सकते हैं यार, देखो बोट फायर से इतना तो हुआ कि वो लोग हमारी तरफ आए और बिल्कुल पीक पाक करके नेट कर रहे थे, तो दो नॉक कर दिए हैं। अब एक बचे हुए बंदे को पेलना है। और यहाँ पे इन तीनों बंदों को पेल दिया जाता है, है ना। देखो अब बोट फायर से फायदा ये हुआ कि ये लोग कैंपिंग नहीं कर रहे थे, क्योंकि अगर देखो हम लोग रस करते, ये घर पे कैंप करते रहते करते रहते बैठे रहते एक जगह, और जैसे हम बाहर आते यार ये पेल के पेटी बना देते। तो हमने बोट फायर की, वो लोग देखने आए, इन्हें पता चल गया कि भैया बोट ना है यहाँ पे, कोई ना कोई बंदे के ही कारनामे है ये। लेकिन इन लोगों ने भैया नेट डूट करने की सोची और दोनों को पेल दिया मैंने, और उसके बाद आके आखिरी बंदे को भी पेल दिया। अब देखो उजी एक बहुत बढ़िया गन है, लेकिन अगर आपको चाहिए प्री फायर देने की चीज, है ना, अगर आपको प्री फायर देना है तो यार जब तक आप प्री फायर वगैरह दोगे ना, उजी की गोलियां खत्म हो जाएगी। मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, क्योंकि कई बार मैं ठिल गया हूं। उजी में क्या होता है, आपको तभी गोली चलानी पड़ती है ज्यादातर जब आपको बंदा दिख रहा हो, क्योंकि अगर देखो यार 35 गोली होती है, कब खाली हो जाती है वो 35 गोली पता तक नहीं चलता। इसलिए अगर आप प्री फायर देते हो उजी से तो यार अपने रिस्क में देना, कहीं ऐसा ना हो कि 30 गोली आपने प्री फायर में पेल दी, क्योंकि बहुत तेजी से निकलती है और सिर्फ 5 गोली बंदे को लग रही है, यार कुछ नहीं होगा, गलत सीन होंगे वहां पे। खैर एम फोर मैंने रखी रखी अपने साथ, है ना, क्योंकि सही है यार, मतलब प्री फायर के लिए कोई तो गन होनी चाहिए। और आगे एक गाड़ी दिखती है हमें,
ओ भाई बहुत लो है बहुत लो है हेड वेड लगा है।
और यहाँ पे हमारे भाई एक गाड़ी में बैठे बंदे को बहुत लो कर देते हैं। फिर मैं अपना आके मुंह दिखा के भैया एम फोर चिपका देता हूँ, एक आध गोली लगती है और पेटी बन जाती है इस बंदे की, अपने को किल मिल चुकी है। लेकिन इसका टीममेट इधर ही कहीं आके भग चुका है। भाई उसने गाड़ी कब वहां पे घुसा दी हमें पता भी नहीं चला। मुझे लगा था आगे भगेगा, लेकिन पीछे देखते तो गाड़ी उस बंदे की वहीं पे रुकी पड़ी है। तो देखो वो जो गराज है भैया उसी के अंदर बंदा बैठा पड़ा है।
कोई भी क्या करेगा, अगर आपको बंदा सामने दिख रहा है, वो ठीपी पी ले रहा है, आप नेट कर सकते हो तो यार कोई भी बंदा नेट करेगा, है ना। तो मैं भी वही करता हूँ यार बिल्कुल। लेकिन देखो आप सीन क्या है, आपको भी पता है, मेरे को भी पता है मेरे नेट कितने सस्ते हैं। तो नेट करने के बाद भी मैं कुछ भी नहीं उखाड़ पाता, कुछ भी नहीं उखाड़ पाता।
क्या भेज
और मेरा ये सस्ता नेट देख के हमारे टीममेट भाई भी बिल्कुल पागल टैप हो जाते कि भाई कैसे कैसे कोई इतना सस्ता नेट कर सकता है। खैर इसे उजी से ही पेलना पड़ेगा। और एक और बात यह है कि यार उजी वन वर्सेस वन के लिए बहुत बढ़िया है। अगर आप अपना स्प्रे वगैरह कतई भयंकर वाला सामान लेते हो तो आप दो बंदे पेल दोगे, ठीक है। तीन भी अगर तब पेल सकते हो जब लोगों की हेल्थ कम हो, क्योंकि देखो इस बंदे को मैंने पेला, ठीक है, मेरे ख्याल से सारी गोली मैंने लगाई उसके, भले ही पाँव पूँ में लगी हो, लेकिन हाँ सारी की सारी गोली लगी जहां तक मुझे पता है। और उसको पेलने के बाद, उसकी पेटी बनने के बाद मेरे पे सिर्फ तीन गोली बाकी थी। तो यही है यार, देखो अगर उनमें से भी मैं प्री फायर करता तो शायद ही वो बंदा ठिलता। खैर जो भी हो, अपन इधर आते हैं ना, देखते कि यार ड्रॉप में कुछ खतरनाक मिल जाए। एयूजी होती है जो कि काफी बढ़िया गन है, लेकिन यार उसका रिलोड टाइम भाई पूछो मत, मतलब इतने देर में ना आप किचन में जाके हलवा बना के खा लोगे तब जाके गन रिलोड होती है। ठीक है, ये कुछ ज्यादा ही हो गया, लेकिन हाँ यार टाइम लगता है अगर आपके पास वो एक्सटेंड है कोई क्विक, समझ जाओ यार, वो महंगा वाला जो भी होता है ना, महंगा वाला वो नहीं है तो दिक्कत होगी आप पे। खैर यहाँ पे अपन लोग गाड़ी लेके ऊपर की साइड भग रहे होते हैं ना, क्योंकि देखो जोन छोटा हो चुका है तो जाना ही पड़ेगा इधर की साइड। और इतने में ही हमें बंदे दिखते हैं यहाँ पे।
ओ
अब उस गाड़ी में मेरे ख्याल से चार बंदे होते तो मैं बोलता हूँ भैया भग लो यहाँ से, और हम फिर भी फंस जाते हैं।
भी होंगे। है। भाई पूरी स्क्वाड है क्या? कूदा कोई नीचे।
मतलब हम गाड़ी वालों से बचने के लिए इधर आए और इधर पूरी स्क्वाड बैठी पड़ी है यहाँ पे।
ओ भाई शाक में बंदा है।
अब यहाँ पे हमारे भाई पूरी जान लगा के चिल्लाते हैं, है ना भैया सैक में बंदा है। मैं बोलता हूँ अरे भैया क्या हो गया, मैं सुनता नहीं, ठीक है। जैसी चिल्लाने की आवाज आती है ना, जैसी आवाज बढ़ती है, मैं बोलता हूँ यार जो भी है गलत है, भग लो यहाँ से। तो मैं पीछे आता हूँ और दीवार के कवर में आने के बाद भी गोली लग रही है। खैर उसकी बात नहीं करेंगे यार, क्योंकि क्या फायदा यार, pubg तो बिजी है कपड़े बुनने में।
नाइस।
अब ये जो साक में बंदा होता है यार, पहले तो सही था है ना, क्योंकि हमें पता नहीं था वो वहां पर है, लेकिन यार जैसे ही पता चलता है वो तब भी अंदर रहा तो उसका ठिलना तय हो चुका था। कतई मोली मोली जलती बोतल में आग फेंकता हूं वहां पे, वो बाहर आता है कतई ऊजी पेल देता हूं, तो हाँ उसकी पेटी बन चुकी है। अभी भी तीन बंदे बाकी है, क्योंकि यार फुट स्टेप जो आ रहे हैं ना यार बहुत ही ज्यादा दबा के आ रहे हैं। तो देखो अब मैं बोलता हूँ यार नेट करने का तो मन नहीं कर रहा है, लेकिन हमारे भाई बोलते हैं यार कर ले, क्या पता कुछ फट जाए है ना, क्योंकि यार गलती तो होती रहती है जिंदगी में, क्या पता pubg में भी हो जाए गलती और गलती से नेट फट जाए। तो मैं बोलता हूँ ठीक है यार फेंक देता हूँ एक ऊपर।
नाइस। ये रहा, हील कर रहा है।
और यहाँ पे मैं बहुत ही खुश हो जाता हूँ, मतलब एक तो मेरा नेट फटा और उसके साथ बंदा भी ठिल गया, और ये पता नहीं क्या ही हील कर रहे होते, तो इन दोनों की पेटी बना दी। अब एक बंदा आगे बाकी है और आखिरकार फाइनली ये बंदा ठिल ही जाता है। मतलब पहले इसे क्या क्या नहीं पटकाया मैंने इसे पेलने के लिए, ऊजी की सारी गोलियां चला दी है ना, थोड़ी सी बाकी थी, एम फोर से प्री फायर दिया यार, क्या क्या नहीं किया, लेकिन आखिरकार बंदा ठिल जाता है। लेकिन भाई खतरनाक बंदा होता है यार, जाते जाते डैमेज दे गया। लेकिन कोई नहीं, मतलब देखो यार लूट की कमी है नहीं, ये हरी पेटियां इतनी सारी पड़ी है यहाँ पे कि जन्मों जन्मों तक लूट सकता हूँ यहाँ पे मैं। तो जो भी बची कुची लूट होती है मैं उठा लेता हूँ। अब देखो यार ऊजी बढ़िया गन है, बहुत ही बढ़िया। दो चीजों की गलती हो रही है यहाँ पे कि भैया एमओ उमो के चक्कर पड़ रहे हैं ना, कतई कम पड़ रही है एमओ, और दूसरी चीज यार कि मुझे ए डब्ल्यू एम मिलती है। अब कोई बंदा कैसे अपमान कर सकता है यार ए डब्ल्यू एम का, मतलब कहीं पे नहीं चलाऊंगा मैं, किसी को नहीं पेलूंगा इसको इससे लेकर। लेकिन यार देखो ए डब्ल्यू एम अगर आप छोड़ते हो तो यार अपने रिस्क में छोड़ना, क्योंकि जब भी मैं ए डब्ल्यू एम और ग्रोजा छोड़ता हूं ना, मेरे साथ गलत सीन होते भैया, पाप चढ़ता है कतई। इसलिए भैया ए डब्ल्यू एम है उठा लो, ग्रोजा है उठा लो, छोड़ने का कोई सीन ही नहीं है उन्हें। खैर यहाँ पे मैं ए डब्ल्यू एम उठा लेता हूँ, जोन अपने पे ही होता है तो थोड़ा होल्ड हार्ड कर लेते हैं ना, लेकिन कब तक यार अपने पे जोन कब तक रहेगा, इतनी तगड़ी भी नहीं है अपनी किस्मत।
ऊपर चलिए।
तो देखो ऊपर से बंदे भगते हुए दिखते हैं मुझे, मतलब दिखे होते यार आते हुए, लेकिन मैं पेल किसी को नहीं पाता। खैर यहाँ पे मैं बस इंतजार कर रहा होता हूँ कि जोन हमें धोखा दे और यार जाना पड़े भग भुग के जोन में ओपन में बिल्कुल।
हाँ शैक
अब यहाँ पे तुम्हारा भाई गणित लगाने की कोशिश करता है, है ना। तो देखो दो बंदे मुझे ऊपर दिख गए, दो हम हैं बचे बाकी के दो। मतलब अब देखो यार कहाँ होंगे, आगे से भी गोली गाली चलेगी अभी तो। हाँ उधर पे ही बंदे बैठे होंगे, जोन में सांप सूप बन रखे होंगे। तो मैं बस इंतजार कर रहा हूँ कि यार कोई दिख जाए मुझे, और कोई नहीं दिखता यार। मतलब जो भी दिखते हैं उन्हें मैं पेल तो पाता नहीं है ना। एक बंदा दिखा था यहाँ पे, हेडशॉट उसे लगा नहीं भाई, बॉडी शॉट से कद्दू कुछ नहीं उखड़ता उसका। तो दोबारा मुझे एक बंदा दिखेगा है ना, स्मोक वगैरह भी हुआ है आगे, तो पेलते हैं, कोशिश करते हैं पेलने की।
वो इसने नॉक कर दिया। फिनिश भी कर दिया।
अब देखो यहाँ पे स्मोक भी हो रखा है, गोली भी धड़ पैड़ चल रही है, बंदे भी ठिल रहे हैं, लेकिन मुझे कद्दू कोई नहीं दिख रहा है यार। मतलब पूरी जान लगा देता हूं मैं देखने के लिए, लेकिन बंदा दिख के नहीं देता।
ओ भाई इसने नॉक कर दिया है लेकिन
और आखिरकार जब एक बंदा दिखता है, जब मैं उसे पत्ते में एडजस्ट करके पेलता हूं, वो ठिलके नहीं देता है ना। ऊपर से भैया जोन ने भी धोखा दे ही दिया है, जैसा कि मैंने बोला ही था यार, टाइम टाइम की बात है, थोड़े टाइम टाइम बाद जोन धोखा दे ही देगा। तो जोन भी अपने पे नहीं है, अपन पे भैया कद्दू कुछ नहीं बचा है यहाँ पे जोन के नाम पे। तो हम बोलते भैया रस कर दो चाहे जो भी हो। और जहां तक मुझे पता है बंदे लेफ्ट में है ऊपर की साइड, लेकिन मैं गलत होता हूं। और तैयार हो जाओ क्योंकि असली गलत सीन ना ये है।
क्या कर रहा है? लास्ट है वो लास्ट है। जी जी।
अरे भैया किधर जाना है भाई इतने जोश में, किधर, किस बात का जोश था ये? मतलब वो बंदा देखता है कि यहाँ पे हम गोलीबारी चला रहे हैं, वो भाई थर्ड पार्टी करने के लिए इस कदर थर्ड पार्टी करता है कि भाई बग्गी के साथ वो भी जोन के बाहर जाता है, हवा में भैया उड़ते हुए जाता है। मतलब मैं देख रहा होता हूं, मैं दिमाग में सोच चल रहा होता है कि भाई ये क्या है और ये क्यों है। ठीक है, एक टाइम के लिए तो भाई मुझे लगा था भाई ये कतई थर्ड पार्टी करने आएंगे, अब ठिला के रख देंगे, लेकिन यार उसकी बग्गी भी बाहर जाती है जोन के, वो भी जोन के बाहर सीधा नॉक होता है। और देखो हम इतने ढीठ इंसान हैं कि भैया पेल के तो रहेंगे चाहे कुछ भी हो जाए। तो जोन के बाहर भी उसकी पेटी बनाई और उसका टीममेट पीछे से आ रहा होता है, अच्छा वो उसके साथ नहीं था उसका टीममेट, मतलब वो दोनों के दोनों जोन से ठिल जाते, कतई गलत ही सीन हो जाते। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते लाइक के बटन को पेलना मत भूलना यार, मतलब ओजी के स्प्रे के लिए और भाई ये बग्गी वाले बंदे के लिए यार एक लाइक पेल दो, मतलब भाई पूरे जोश में आए थे यार। एक टाइम के लिए टाइगर श्रॉफ भी फेले यार इस चीज के पीछे, मतलब क्या ही बंदा था भाई ये, खतरनाक बहुत। इसे भैया पिक्चर पुक्चर में डाल दो, कतई बिल्कुल हवा में उड़ाना इसे जाके।
खैर आज के वीडियो में इतने भाई लोग यार, अगर आप यहाँ पे नए हो तो Subscribe करो और भी ऐसे ही गलत सीन के लिए, क्योंकि यार ऐसे गलत सीन अपने साथ डेली होते रहते हैं। और अगर आप यहाँ पे नए हो, अरे ये तो बोल।